अब इस वीडियो में आपको पार्ट योजना का प्रारूप स्पेसिमेन प्रोफार्मा ओफ लेसन प्लान तो हम लेसन प्लान को बनाएंगे कैसे आज हम आपको भौतिक विशय के प्लान के बारे में जानकारी देंगे कि भौतिक विशय का प्लान हम किस तरीके से बनाएंगे सबसे पहले हम रूल्ड पेपर ले लेंगे और रूल्ड पेपर में मार्जिन ले लेंगे मारजिन को ड्रॉ कर लेंगे उसके पश्यात हम उसमें बीचों बीच उपर लिखेंगे पाठ योजना क्रमांग जो भी क्रमांग हम डाल रहे हैं जैसे हमने पाठ योजना क्रमांग एक डाला पाठ योजना क्रमांग एक डालने के पश्यात ये सामान निजानकारी आपको हर लेसन प्लान में भरवाई जाती है जैसा कि पहला जो बिंदू है हमारा विद्याले का नाम दिनांग, विशय, कक्षा, कालखंड, समयावधी जैसा कि हम पूर्व में मात्वपूर बातों में पढ़ चुके हैं कौन-कौन से बिंदू हम इसमें लेना आवश्यक है तो यहां पर हम विद्याले का नाम ले लेंगे जिस विद्याले में हम पाठी उजना के लिए जा रहे हैं दिनांग, जिस दिनांग को हम पाठी उजना पढ़ा रहे हैं विशय, जिस विशय को ले रहे हैं, उस विशय का नाम कक्षा, जिस कालखंड में हम अपनी क्लास ले रहे हैं, 2nd, 1st, 2nd, 3rd, 4th उस कालखंड को लिखते हैं, और समयावधी ये विध्याले पर निर्भर करता है, कि उनका कालखंड कितने समय का निर्धारित हुआ है उसके पश्याद हम प्रकरण लिखते हैं इस प्रकरण को जब हम अपने रूल्ड पेपर पर लिखते हैं तो हम इसे पहले से ही लिख देते हैं लेकिन जब हम अध्यापन कारी कराते हैं पाथियोजना को लेके, तो बोड़ पर इस प्रकरण को हम प्रस्तावना प्रशनों के बाद लिखते हैं. एक बार और आप ध्यान से सुनने जब हम रूल्ड पेपर में अपनी पाठी योजना को लिख रहे होते हैं तो सारे बिंदु हम पहले ही पूर्ण कर लेते हैं परन्तु जब हम अपनी पाठी उजना को कक्षा में कार्यान वित करते हैं, उस समय पर प्रकरण हम प्रस्तावना प्रश्नों को पूछने के पश्याथ हम इस प्रकरण को लिखते हैं. Next step up हमारा आता है सामान युद्देश. इस विशेर में सामान युद्देश कौन कौन से हैं? सामान युद्देश चूकि हम इसका पहला मार्तवपूर्ण बिंदू है सामान युद्देश. चूकि हम बहुत तक शास्तर का ध्यान कर रहे हैं, चाहे वो 9th क्लास हो, 10th क्लास हो, 11th हो, 12th हो. उसमें हम बहुत तक विशाय को पढ़ा रहे हैं, तो विज्ञान के किसी भी विशाय से सम्मंदिद, जो सामान युद्देश रहेंगे, वो कौमन रहेंगे. जैसे कि पहले अद्देश को हम लेके चलते हैं, कि विध्यार्थियों को विशाय के प्रती रुची वा जिग्यासा उत्पन करना. विध्यार्थियों की विशाय के प्रती रुची एवं जिग्यासा उत्पन करना. यह हमारा सामान युद्देश है. इसी प्रकार से विध्यानिक द्रस्टी कोण डेवलप करना, विध्यानिक द्रस्टी कोण विक्सित करना, उनमें स्रजनात्मत्ता का विकास करना, उनमें तार्किक योगता का विकास करना, उनमें विज्ञान विशय की प्रती रूची पैदा करना इस तरह से हम सामान्य उद्देश लगवग 5 अपने उस रूल्ड पेपर में लिख लेते हैं और मुख्य बाद यह है कि जो सामान्य उद्देश हैं वो सारी पाठी उजनाओं में एक से रहते हैं अगा उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट विसिस्ट उद्देश पर पर मैं मिस इस उद्देश में है कि अ आगा आगा आट है जिस सुद्देश को लेकर हमने पाठियोजना पूर्ण की है यहां में पाठियोजना पूर्ण करना है उस उद्देश को लेकर हम यहां पर लिखते हैं इसमें हम लिखते हैं कि विध्यार्थियों को प्रकाश के अपवर्तन के संबंद में जानकारी देंगे विध्यार्थियों को प्रकाश के अपवर्तन के संबंद में जानकारी देंगे यहां पर आपने इपस्पस्ट समझी है कि जो सामानी उद्देश है क्यूंद जो विसिस्ट उद्देश को हमने अपने प्रकरण में लिया हिए वही हमारा लिखते होता है विध्यार्थियों को प्रकाश के अपवर्तनके संबंद में जानकारी देना om अश्यात हम आते हैं सहायक सामग्री पर तीसरा है सहायक सामग्री करें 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 सायक सामग्री में हम लेते हैं प्रकाश के अपवर्तन से संबंदित चार्ट या मॉडल इत्यादी बाकी की चीजें जो हम लिखते हैं चॉक डस्टर पॉइंटर ये सब दूसरी चीजें हैं जो कि हमारे अध्यापनकारी में सायोग प्रदान करती हैं नेक्स्ट बिंदू आता है इसका पूर्वग्यान पूर्वग्यान में हम यह बताते हैं कि विद्यार्थियोंने प्रकाश से संबंदित जानकारी पिछली कक्षाओं में वह पढ़ चुका है जैसे अभी हम पढ़ा रहे हैं प्रकाश का अपवर्तन तो निश्चित तोर पर वह है विद्यार्थी पिछली कक्षाओं में प्रकाश के बारे में पढ़ चुका होगा कि प्रकाश क्या है, प्रकाश के शोद कौन कौन से है, प्राकर्तिक प्रकाश, क्रतिम प्रकाश किस प्रकार का होता है, इस तरह की जानकारी को हमें यहाँ पर लिखना है पूर्व ज्यान में विद्यारती इस प्रकरण से संबंदित जानकारी जो कि उन्हें पूर्व में ही ज्यात है वो रखते हैं इसके पश्चात प्रस्तावना प्रश्णा फूरु ज्यान के बाद प्रस्तावना प्रश्णों को बनाये जाता है प्रस्तावना प्रश्णों में दो कॉलम नीचे जाते हैं पहले कॉलम में हम लिखते हैं समधावित प्रश्ण यहां पर हम प्रस्तावन प्रश्ण बनाते हैं यहां पर हम हैडिम लिखते हैं यहां पर हम दो कॉलम लेते हैं इन दो कॉलमों में यहां पर क्रमांक रहता है यहां पर प्रश्ण रहते हैं और यहां पर समभावित प्तर रहते हैं कि इसमें हमको यह यहां पर महत्वपूर्ण बात का ध्यान रखना आवश्यक है कि जो हम प्रश्ण यहां पर लेते हैं उन प्रश्णों का क्रमांख कुल टोटल संख्या कम से कम पांच होना चाहिए जैसे पहला प्रश्ण हमने ले लिया हम यहां हमारा प्रकण था प्रकाश का अपवर्तन तो उसी से संबंदित हम यहां पर प्रश्ण लेंगे पहला प्रश्ण हमने ले लिया कि प्रकाश किसे कहते हैं यहाँ पर बच्चे आपको जवाब देंगे कि जिसकी उपस्तिती में जिस माध्यम की उपस्तिती में हमें वस्तुएं दिखाई देती है वहें प्रकाश कहलाता है ये और दूसरी मुख्यवात यहाँ पर ध्यान रखना है कि हमारा प्रस्तावना प्रश्न सरल और सटीक और सरल भाषा में होना चाहिए मतलब एक वाक्य में वहें प्रश्न हो जैसे प्रकाश किसे कहते हैं इसी प्रकार से हमारा दूसरा प्रश्न होगा प्रकाश के श्रोथ कौन-कौन से हैं इसका जवाब भी वच्चे दे देंगे और यह आवश्चक है कि यह प्रश्न दो प्रकार के होते हैं एक प्राकर्तिक श्रोथ होता वो कौन-कौन से हैं तीसरा प्रशन हमारा आ जाएगा कि वो श्रोथ कौन-कौन से हैं तो यहाँ पर हमारा अंसर आ जाएगा वो श्रोथ हैं एक तो है प्राकर्तिक श्रोथ और दूसरा है क्रत्रिम्शूर्द असके बार नेक्स्ट James भार आ जाएगा प्रकाश का पवर्थन किसे कहते हैं वहाँ पर हम ये महत्वपूण बात का ध्यान रखेंगे ये बात महत्वपूण है कि प्रकाश का पवर्थन जब हम पूचेंगे तो उस अपवर्तन में यहाँ पर हमें उत्तर प्राप्त नहीं होगा यहाँ पर सभी छात्र जो हैं निरुत्तर हो जाएंगे और यहाँ पर हमें समस्यात्मक प्रश्न प्राप्त होगा इस समस्यात्मक प्रश्न को हम सिक्षक कथन में समझाते हुए लिखेंगे सिख्षक कथन में इस प्रशन को हम समझाते हुए लिखेंगे कि प्रकाश का अबवर्तन किसे कहते हैं उसका आंसर हम इसमें देती हुए लिखेंगे प्रस्तावना प्रशन में हमने आखरी का प्रशन देखा कि प्रकाश का अबवर्तन किसे कहते हैं तो उसमें चात्र निरुत्तर हो जाएंगे उस समय पर सिक्षक अपना कथन कहेगा कि जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यमें प्रवेश करती है तो वह अपने मार्ग से विचलित हो जाती है और यह प्रकाश के अपवर्तन की घटना कहलाती है तो यहाँ पर हमारी प्रस्तावना प्रश्न कम्प्लीट हो जाते हैं इसकी पश्याद हम पाठ योजना का विकास करते हैं पाठ योजना के विकास में हमारा next point होता है उद्देश कथन जिसमें हम लिखते हैं कि आज हम विद्यार्थियों को प्रकाश के अपवर्थन की जानकारी देंगे इसमें next आता है प्रस्थुति करण जो की हम अभी पहले भी आपको बता चुके हैं कि प्रस्थुति करण इसका महत्पूर पद होता है प्रस्थुति करण में हमारी पाठ योजना को हम दो प्रकार से विवाजित करते हैं विशय का संगठन चुकि बड़ा रहता है तो इस विशय की संगठन को हम दो एकाईयों में विवाजित कर देते हैं पहले में हम लिख देते हैं कि विशय वस्तु को दो एकाईयों में विवाजित करेंगे पहले में हम पढ़ेंगे प्रकाश का अपवर्तन और दूसरी काई में हम पढ़ेंगे प्रकाश के अपवर्तन के नियम इसके अलावा प्रस्तुती करण में एक और मात्वपून बात ये होती है कि उसमें हम कौन सी सिक्षन विदी का उपयोग कर रहे हैं वह हम लिखते हैं इसमें हम ये लिख सकते हैं कोई भी विदी चाहे वो आगमन विदी निगमन विदी संसलेशन विदी प्रयोगात्मक विदी व्याख्यान विदी चुकि हम विज्ञान विशय पढ़ा रहे हैं इसलिए हम यहाँ पर लिखते हैं कि आगमन विदी आगमन विदी आग क्योगㅎ आगमन विदी का आगमन विदी करेंगे इस प्रकार से प्रस्तुती करण में पहला बिंदु हो गया विशय वस्तु को दो एकाईयों में विभाजित करना जिसमें से प्रताम एकाई में हम पढ़ाएंगे प्रकाश का अपवर्तन दूसरी एकाई में हम पढ़ाएंगे प्रकाश के अपवर्तन के नियम और इ योजना को पूर्ण करेंगे अभी हमने देखा प्रस्तिकरण में सबीद्यां से देखेंगे एक कॉलम बनाएंगे इस कॉलम में विशैवस्तु वियोहारगत परिवर्तन लिखेंगे यहां सिक्षणविदे लिखेंगे च्छर्फण करिया dual distance क्या 4त है यहां पर लिखेंगे हम श्यामपट कारिया तो सबसे पहले हम विशय वस्तु में लेंगे अपना प्रकाश का पुवर्तन प्रकाश का पुवर्तन यहां पर हम लिखेंगे प्रथमर्काई यहां पर व्योहारगत परिवर्तन हम बाद में लिखेंगे सबसे पहले हम यहां पर लिखेंगे कि छात्रों को जित्र दिखाते हुए है प्रश्ण पूछे जाएंगे यहां कि यहीं हम जाएंगे इसमें पहला प्रश्णम लिखेंगे कि आपको क्या दिखाई दे रहा है आपको क्या दिखाई दे रहा है वहां पर चात्रा बताएंगे कि हमें यहां पर प्रकाश से संबंदित चित्र दिखाई दे रहा है प्रश्यांपड कारे में प्रकाश का पुवर्तन हम लिख लेते हैं मालो हमने इस प्रकार का चित्र रूलर बूड में लाकर दिखाया है इसमें इस प्रकार की चित्र बना हुआ है ये तो इस चित्र को दिखाते हुए कि चित्र में A, B क्या है ये C और D कौन सी रेखा है D और E किस प्रकार की रेखा है ये कौन सा कौन है ये किस प्रकार का कौन है इस प्रकार से हम जब प्रस्तुती करण में प्रथमिकाई का प्रदर्शन करते हैं तो इस प्रकार के प्रश्ण हमारे चित्र की सहायता से क्रमबद बनते चले जाते हैं पहला प्रश्ण जैसे हमने बताए कि चात्रों को चित्र दिखाते हुए प्रश्ण पूछे जाएंगे कि आपको क्या दिखाई दे रहा है तो चात्र उत्तर देंगे प्रकाश के अबवरतन का चित्र दिखाई दे रहा है दूसरा प्रशन हमें ये पूछेंगे कि इसमें A B क्या है तो चात्र उत्तर देंगे कि A B आधार है इसमें ये P Q क्या है इस प्रकार से आपके प्रतेक प्रशने का उत्तर इस चित्र के द्वारा आपको मिलता चला जाएगा इस चित्र पर आधारित जो प्रशन है उनी प्रशनों को जब हम complete करेंगे तो आखिर में हमारी प्रथम एकाई पूर्ण हो जाएगी इस चित्र से ही सारे प्रश्न हम निकालेंगे और इस प्रश्न के आधार पर 10 से 15 प्रश्नों में हमारी प्रथमिकाई पूर्ण हो जाएगी प्रथमिकाई पूर्ण होने के पश्यात हम सबसे important चीज है बोध प्रश्न लिखते हैं चुकि यहाँ पर जगह कम है तो हम आपको यहाँ बता देते हैं कि प्रथमिकाई के पूर्श्न हम बोध प्रश्न लिखते हैं comprehensive questions यह प्रथमिकाई के पूर्श्यात लिखे जाते हैं प्रथा मिकाई के बाद बोध प्रश्न लिखे जाते हैं बोध प्रश्न में हम उन प्रश्नों को लेते हैं जो यहां पर हमने पढ़ाई हुए हैं और जब हम इसको कॉपी में लिखते हैं जो रूल पेपर हमने आपको बताये था उसमें हम लिखते हैं तो हम श्यामपट कारी को पूर्ण करते हुए हम आगे बढ़ते हुए चले जाते हैं बोध प्रश्न में हम अपनी प्रथम एकाई में से ही दो से तीन प्रश्नों का चैन हम यहाँ पर करते हैं जैसे अभी हमने यहाँ पर पढ़ा आपतित किराण अपवरतित किराण आपतन बिंदू अपवरतन बिंदू इस प्रकार के प्रश्नों का चैन करके हम बोध प्रश्नों को पूर्ण करते हैं जैसे यहाँ पर हमने लिखा अपना पहला बोध प्रश्न आपतन कौन किसे कहते हैं इस तरीके से हमारा पहला बोध प्रश्ण हो गया दूसरे बोध प्रश्ण में हम आपतित किरण किसे कहते हैं लिख सकते हैं और नेक्स्ट में हम अपवरतित किरण किसे कहते हैं ये लिख सकते हैं इस तरीके से हमारी प्रतम एकाई फूर्ण होती है दूसरी एकाई में यही कॉलम्स रहेंगे यहाँ पर हमारा चेंज हो जाएगा यहाँ पर हम फिर से नए प्रशनों का चैन करेंगे और अपनी दूसरी एकाई को फूर्ण करेंगे दूसरी एकाई में चुकि हमने लिया था कि प्रकाश के अपवर्तन के नियम प्रकाश अपवर्तन के नियम तो यहाँ पर भी हम अच्छा यह हमने आपको नहीं बताए कि व्योहारगत परिवर्तन में हमें क्या लिखना है तो यहाँ पर चुकि हमने चितर का प्रयोक किया है तो यहाँ पर हम यह लिख सकते हैं कि छात्र को देखते हुए कल्पना का विकास करेंगे यह हम व्योहरगत परिवर्तन लिख सकते हैं यहाँ पर हम दूसरी उनिट में जब ले रहे हैं तो यहाँ पर हम फिर से अपवर्तन के नियमों के लिए एक चित्र बना कर लाएंगे और उस चित्र को दिखाते हुए हम फिर लिखेंगे कि चित्र को दिखाते हुए प्रश्न पूछे जाएंगे उस चित्र में हमने लिखा है कि अपवर्तन के नियम कौन से हैं यहाँ पर छात्र चित्र को देखकर उत्तर देंगे और यहाँ पर हम अपवर्तन के नियम लिखेंगे पहला नियम लिखेंगे दूसरा नियम लिखेंगे इस प्रकार से हम इसके आधार पर अपने प्रशनों का चैन करते हुए इस दूसरी इकाई को भी पूर्ण कर देंगे दूसरी इकाई को पूर्ण करने के पश्चात हम इस इकाई के भी बोध प्रशनों को पूछेंगे इस इकाई के बोध प्रशन पूछेंगे उन बोध प्रश्णों में हम ये पूछ सकते हैं कि अपवर्तन के नियम कौन-कौन से हैं और इसका सूत्र क्या है दूसरी काई में भी दूसरी काई के बाद भी बोध प्रश्ण आएंगे उन प्रश्णों की संख्या भी एक, दो, तीन लगभग रहेगी जो हम पढ़ा चुके हैं सेकंड यूनिट में उस यूनिट के ही बोध प्रश्णों का चयन हम यहां पर करेंगे दूती एकाई के पश्याद हम बोध प्रशन लेते हैं, बोध प्रशन में हम यहाँ पर फिर दूती एकाई से सम्बंदित प्रशनों का चयन करते हैं, एक, दो, तीन, जो भी प्रशन हमें यहाँ पर लेना है, बोध प्रशनों से ताथ पर यहाँ पर यह है कि जो हमने पाठे का बोध हुआ किन प्रश्णों के उत्तर विद्याति सही तरीके से दे पा रहे हैं इस प्रकार से यह बोध प्रश्ण हम पढ़ाएंगे इसके पश्यात हमारा आता है पुन्रावृत्ति प्रश्ण जो कि हमने स्टेप्स के दौरान देखा था पुन्रा अवलोकन प्रश्ण के दौरा हम यह देखते हैं कि विद्यारतियों का मुल्यांकन करते हैं तो इसमें भी प्रश्णों की संख्या लगभक तीन चार, तीन से चार हो सकती, तो पुनराव लोकन प्रशन में जो हमने दोनों एकाईआ पढ़ाई हैं, प्रथम एकाई और दुती एकाई, प्रथम एकाई और दुती एकाई, इसमें जो मुख्य प्रशन हैं, उन प्रशनों को हम पुनराव लोकन प्रशनों में उपियोग में लाते हैं इसके plastic next window होता है हमारा प्रयोक कारिती प्रयोक कार Theme के अंतरगरत है ककशा कार्य है किस कखषा कार्य में हम दो किस प्रकार के प्रशनों का अप्योग करते है यह इमप्राटन चीज है इसमें इसमें हम रिक्त स्थानों की पूरती इसमें हम तुनिस्ट प्रश्ण इसमें हम जोडी बनाओ प्रश्ण मेच्द कॉलम कित्यादी प्रश्णों का उप्योग हम कर सकते हैं जो कि कक्षा में कम समय में पूर्ण हो जाएं जैसे रिक्त स्थानों की पूरती हमने दिया तो इसमें हम चार से पास शब्दों को उनको दे सकते हैं दूसरा हमने वस्तुनिस्ट प्रश्ण दिया तो इसमें हम बहु विकल लास्ट हमारा बिनुदू आता है ग्रहेकारे में हम ऐसे प्रशन का चयन करते हैं जो कि भच्चे घर से करके लाए और अगले दिन हम उनसे पूझ सकते हैं कि आपने ग्रहेकारे पूर्ण किया राला किया उसका हम चेक कर लें इसको तो इस तरीके से ग्रहकारे में हम ऐसे प्रश्न को देते हैं जैसे हमने कह दिया कि प्रकाश के अपवर्तन से संबंदित अनुप्रयोग लिखकर लाएं इस प्रकार से ये पाठ यूजना इन सभी महत्वपूर्ण बिंदूओं के द्वारा पूर्ण होती है ग्रहकारी के पश्यात हम आखरी में यहां पर अपने पेज में लिख देते हैं चातर अध्यापक या अध्यापिका के हस्ताक्षर और एक तरप में विशय सिक्षक के हस्ताक्षर इस प्रकार हमारी यहां पर पाठ यूजना पूर्ण होती है सबसे पहले हमने सामान उद्देश लिये फिर हमने विसिस्ट उद्देश लिया फिर हमने सायक सामग्री ली फिर हमने पूर्वग्यान लिया फिर हमने प्रस्तावना प्रश्न लिये फिर हमने उद्देश कथन लिया फिर हमने उसके पश्चात प्रस्तुती करण लिया प् प्रफमिक आई उसमें प्रफमिक रुपी के बहुत प्रषली आ प्रकारि पुन्रावलोकन स्वेशत प्रफय प्रफिर उसके प्रफिजद में प्रक्षा के प्रफ। इस प्रकार से हमारी पाठ्यूजना पूर्ण होती है आप सभी विद्ध्यारतियों को यह पाठ्यूजना समझमें आई होगी वबोर इसमास कंवें सेक्षण में प्रैश्ण पूच सकते हैं और पाठ्यूजना को तैयार कर सकते हैं आज के वीडियो में बस इतना ही आगे के झाल झाल